हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल बहुगुणा यह देखिए दोस्तों यहाँ पर हो तो दोस्तों मैं तो बाहर का एक राउंड लगा के आ गई हूं यह देखिए दोस्तों अमन्ने भग्रियों को डरा तो अभी धूब निकल चुक हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल बहुगुणा ब्लोग में तो दोस्तों आज की ब्लोग के सुरुआद यह पहाड के हसीन वादियों से तो आज मैं फिर से आप लोगों के बीच आ गई हूं एक नए वीडियों के साथ और आज क इता है next concrete आप यहार यहारे पहाडों के बीच से और मैं आपको यहां का मौसम दिखाती हूं अभी ट्राइम हो रख्ठा है सुahlा सात और रात में काफी बारिश हो रखी है अभी मौसम सही है बादल लतों लगे हुए हैं लेकिन अभी बारिश लगी ही है ठंडा भी यहां काफी हो रहा है तो आप लोगों का दिखाती हूँ यहां का मौसम और आगे-ागे बने रही है वीडियो में अजय कर दोस्तों यह देखें दोस्तों यहां पर हो रखें आलू केपी यहां सबी लोगों ने अलू लगा रखे हैं और तो दोस्तों मैं तो बाहर का यह ग्राउंड लगा के आगी हूँ यहां की ठंडी हुआ खाके ऑर अमन और अमन के पापा बिष्टर से बहारी निकल रहे हैं बहुत ठंडा हो गिया यहां बहुत थंडा होगिया यहां घ्ला द्स्तों गुद मॉर्णिंग कैसे हो आप सब जों मैं जिकू आप कैसे बेबर तो देखिए दोस्तों सुबे से कभी धूप आरी थी कभी मौसम खराब हो रहा था और अभी अभी टाइम हो रख्था है शुबे 10 बजे का और यहां पर बारिश लग चुकी है दुवारा से दोस्तों आज पता नहीं ऐसा मौसम क्या हो गया है हम लोग यहां आए तो कभी बारिश आ रही है कभी कैसा ही मौसम हो रहा है अभी फिर थोड़ा मौसम साफ होने लगा है मौसम साफ हो जाता तो आप लोगों को और कुछ भी दिखाते हैं यहां का थोड़ा तो दोस्तों बने रहना वीडियो में आगे मौसम साफ होगा तो जाएंगे घूमने आप लोगों के बीच भी सेयर करेंगे यह देखिए दोस्तों अमन ने बग्रियों को डरा के रखा है चुटी-चुटी बग्री है और उनको पकड़ने के लिए जा रहा है तो बग्री भाग जा रही है यह चुटी-चुटी बग्री यह तो अभी धूब निकल चुकी है और अमन परिसान कर रहा है बग्री के बच्चों को मारने के लिए चलनी रहे है दीदी खाना बना रही है तब तक हम लोग घूम के आते हैं थोड़े देर फिर दीदी खाना बना देते हैं तब तक फिर खाना पाएंगे अभी आ जाते हैं इसकुल अधार जाने गूमने वाग उत्का जन लीजिया दोस्तों यह है दीदी लोगों के बगल वाला गाउं यहां से इसा लग रहा है यही पर होगा नजदीक लेकिन दूर काफी है यहां से दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है यहां का सुहाना मौसम पहड़ों का किसी जन्नत से कम नहीं है काफी खुश्चूरत लग रहा है बादल बीचाए हुए है तो यहां का स्टूल तो दोस्तों यह है पुरा चेल का जन्नल और यहां काफी खुब्सूरत लग रहा है अभी मौसम भी अच्छा हो गया है सुवे से तो बारिस हो रखी दी और अभी अच्छा हो रखा है मौसम भूपा पाल रखिए तो है कि तो दोस्तों हम लोग यहां घूम के आगे हैं थोड़ा बहुत और यह हैं हमारे नन्ने कलाकार जो अपनी शूटिंग में चल पड़े हैं यह भी और हैलो बोलो आमनी इदर देखो तो दोस्तों ये भी काफी अच्छा क्ला का रहे हमारा शूटिंग करते करते अब हम लोग निकलते हैं घर की तरफ को दीदी ने खाना बना दिया होगा खाना खाते हैं और मिल्कते हैं आप से थोड़ी देर के बाद दोस्तों ये है बिच्छु घास जिसको एक बार लग जात है वो इतना डान से घर देता है पूछा मत तो आप लोग देख सकते हैं पहाड़ों में इसकी सब्जी भी खाया जाती है बिच्छु बताने कैसे बनाते हैं हमने तो नीग खाई यह गभी लेकिन खाते हैं लोग इसकी सब्जी बल यहां तो दीदी ने बना दिया दाल टब क्या रोटी सब बना रखा है और हम लोग आप खाना खा लेते हैं तो दोस्तों साब हो गई है और आज की वीडियो में इतना ही तब तक के लिए सभी लुग स्वस्त रहें मस रहें ब्यस्त रहें और वीडियो को जादे जादा लाइक करें सेर करें नई नए चुड़ अब लोगों के भी शेयर करते रहेंगे तब तक के लिए बाई सभी मित्रों को बाई करो मान बाई